Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चल रही है जिसमें कि आपको कम्प्लीट कोर्स कराया जा रहा है। तो दोस्तों हम लोग उत्तराखंड का इतिहास पढ़ रहे थे। उत्तराखंड के इतिहास के साथ साथ मैंने हिंदी की भी शुरुआत की थी और हिंदी में मैंने शुरुआत वहाँ से की थी जहाँ से छात्रों को सर्वाधिक दिक्कत होती है। जैसे कि हिंदी में पाँच प्रकार के पत्र लेखन आपके उत्तराखंड के सिलेबस में दिए हुए हैं, ये मैं आपको अच्छे से कवर करवा चुका हूँ। उसके बाद देखिए मैंने जो, जो दूसरा टॉपिक उठाया है वो उठाया है हिंदी कंप्यूटिंग के अंतर्गत पेज लेआउट का। पेज लेआउट, इसके काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस भी आ रहे थे छात्रों के कि ये वाला चैप्टर करवा दो। तो हिंदी कंप्यूटिंग में जो पेज लेआउट वाला चैप्टर है उसको भी हम लोग कवर करेंगे आज। और एक बात देखिए दोस्तों, आज आपको वीडियो आगे बढ़ा के नहीं देखनी है, ना ही कुछ भी इसमें मिस करना है, क्योंकि आज हम लोग चीज़ों को थोड़ा प्रैक्टिकली भी समझेंगे, क्योंकि कंप्यूटर से संबंधित आज हम लोग चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं तो थोड़ा इसको प्रैक्टिकली भी हम लोग समझेंगे। और आज आपको रटना नहीं है बिल्कुल भी, इस तरीके से हम लोग इसको पढ़ेंगे, आपको रटना नहीं पड़ेगा, आपको वीडियो देखते देखते ही कुछ चीज़ें ऐसे ही याद हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज की हमारी वीडियो। तो हिंदी कंप्यूटिंग, हिंदी कंप्यूटिंग के अंतर्गत जो पेज लेआउट वाला आपका चैप्टर है इसको हम लोग कवर करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग ये जान लेते हैं कि ये पेज लेआउट आखिर होता क्या है। और देखिए एक बात और, आपको ये भी जानना है कि ये पेज लेआउट से क्या संबंध है, उत्तराखंड में जो हमारा सिलेबस में उसको इसको क्यों रखा गया है, ये भी आप समझ जाएंगे जब हम इन चीज़ों को पढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले देखिए पेज लेआउट का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मेन्यू पेज से संबंधित सेटिंग करने के लिए करते हैं। या देखिए एक काम कीजिए, अगर आपके घर में कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, उसे आप लोग ऑन कर लीजिए, क्योंकि आप लोग जैसे जैसे मैं करता जाऊंगा आपको क्या करना है वही चीज़ें वहाँ पर कंप्यूटर में करनी है जो जो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि आप लोग प्रैक्टिकली उन चीज़ों को करेंगे ना तो आप लोग उन चीज़ों को और अच्छे से समझेंगे। तो पेज लेआउट का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मेन्यू पेज से संबंधित सेटिंग करने के लिए करते हैं। अब देखिए अभी आपको कुछ समझ में आया नहीं होगा, अब समझ में आएगा। देखिए ये देखिए यहाँ पर देखिए मैंने जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है उसकी ही मैंने ये पिक ले रखी है, इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ मैं। ये देखिए आपको करना क्या है, अगर आपके पास कंप्यूटर है तो एक काम कीजिए, अपना जो कंप्यूटर ऑन कीजिए और उसमें एम एस वर्ड खोल लीजिए। एम एस वर्ड जब आप लोग ऑन करते हैं देखिए कुछ इस तरीके से वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इस तरीके से मैंने आपको बताया ना, आज हम लोग प्रैक्टिकल ज़्यादा पढ़ेंगे, रटना नहीं पड़ेगा। और हम लोग इस चीज़ पर भी चर्चा करेंगे कि यहाँ से प्रश्न किस प्रकार से बन रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण तो हमारा यही है ना कि प्रश्न कैसे बनेंगे। तो देखिए जैसे ही हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज खुल के आता है और ऊपर देखिए कुछ ऐसे ऑप्शन आते हैं, होम का, इंसर्ट का, page layout, reference, mailing, review, view. हमारा इनसे कोई मतलब नहीं है, ना ही इनसे कोई मतलब है, हमारा सिर्फ और सिर्फ मतलब है इस वाले से, पेज लेआउट से। अब देखिए जो पेज लेआउट आपको दिख रहा है, देखिए जब मैंने पेज लेआउट यहाँ पर से ऑन किया है तो वहाँ पर इतने सारे फंक्शन मुझे वहाँ पर देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से इतने सारे फंक्शन मुझे यहाँ पर देखने को मिलते हैं। देखिए कौन-कौन से फंक्शन देखने को मिल रहे हैं, थीम से कलर, फॉन्ट, इफेक्ट, मार्जिन, बहुत सारे फंक्शन मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो पेज लेआउट में इतने सारे जो फंक्शन हैं हमको इन्हीं को पढ़ना है और इन्हीं से संबंधित एग्जाम में प्रश्न बनते हैं और एग्जाम में प्रश्न कैसे बनते हैं इसको भी हम लोग पढ़ेंगे।
और देखिए एक बात सोचने वाली बात है कि आखिर इस चीज़ को सिलेबस में रखा क्यों गया है। इसलिए रखा गया है क्योंकि वर्तमान में देखिए जो सरकारी विभाग हैं हर जगह कंप्यूटर का यूज हो रहा है, जो जो ऑफिस की जो कार्य प्रणाली है वो भी डिजिटल हो रही है। अगर आप कनिष्ठ सहायक का एग्जाम देते हैं तो वहाँ पर तो आपका सारा का सारा जो आपका वर्क रहेगा वो कंप्यूटर में ही रहेगा। और जो पेज लेआउट वाला जो हमारा ये है ना पेज लेआउट, ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है कंप्यूटर में काम करने के लिए। कैसे महत्वपूर्ण रहता है ये आप लोग समझते चलेंगे जब जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते हुए चलेंगे। चलिए ठीक है, तो मैंने आपको बताया ना कि इसको हमको क्यों पढ़ना है और आपके सिलेबस में ये क्यों रखा गया है, इसीलिए रखा गया है क्योंकि ऑफिस की कार्य प्रणालियों में इसका काफ़ी महत्व है पेज लेआउट का। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं पेज लेआउट के भाग। आखिर पेज लेआउट के भाग कितने होते हैं, एग्जाम में प्रश्न बनेगा कि पेज लेआउट के कितने भाग होते हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पांच भाग होते हैं। देखिए प्रैक्टिकली भी हम इसको समझेंगे और थ्योरी वाइज भी हम इसको समझेंगे। प्रैक्टिकली अगर आप इसको समझेंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये समझ में आएगा। तो देखिए पेज लेआउट के कौन-कौन से भाग होते हैं, पहला हो जाएगा themes, page setup, page background, paragraph और अरेंज। ये पांच भाग होते हैं। किसी भी, किसी भी कंप्यूटर को आप लोग ऑन करते हैं तो पेज लेआउट के आपको ये पांच भाग देखने को मिलते हैं। अब देखिए एक चीज़ और यहाँ पर आपको नोट करना है किस भाग के अंदर कौन से फंक्शन है, वो भी मैं आपको नोट करवाऊंगा। देखिए पहले हम लोग ये समझते हैं कि पेज लेआउट के भाग जो पांच होते हैं किस प्रकार से होते हैं। देखिए यहाँ पर से फिर से मैंने एक फ़ोटो खींची है, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो देखिए जो पेज लेआउट के जो थोड़ी सी आपको शायद साफ नहीं दिख रहा होगा, फिर भी आप लोग थोड़ा मैनेज कर लीजिए, क्योंकि जब फोटो में क्लिक कर रहा था कंप्यूटर में तो उतनी साफ क्लिक हो नहीं पा रही थी। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया कि पेज लेआउट के कितने प्रकार होते हैं, पाँच प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं, थीम्स एक हो गया, देखिए एक हो गया, पेज सेटअप दो हो गया, फिर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ना थीम से लिखा हुआ है, पेज सेटअप लिखा हुआ है, तीसरा कौन सा हो जाएगा, पेज बैकग्राउंड, चौथा कौन सा हो जाएगा, देखिए यहाँ पर से पैराग्राफ चौथा हो गया, और पांचवा कौन सा हो जाएगा, अरेंज का। तो इस प्रकार से पांच भाग होते हैं पेज लेआउट के, ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर से आपको एक काम करना है, वो काम क्या करना है, जैसे कि आपको क्या करना है, लिखना है कि पेज लेआउट के पांच प्रकार होते हैं, हेडिंग डालनी है थीम्स की, हेडिंग आपको डालनी है थीम्स की। थीम्स की जब आप हेडिंग डालेंगे तो आपको क्या करना है, कलर, फॉन्ट और इफेक्ट, कलर, फॉन्ट और इफेक्ट किसके अंतर्गत आएंगे, ये आएंगे थीम्स के अंतर्गत। ऐसे ही प्रश्न बनेंगे कि कलर्स, पेज लेआउट के अंतर्गत जो कलर्स, फॉन्ट, इफेक्ट के जो फंक्शन आते हैं वो किस किसके अंतर्गत आते हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, थीम्स के अंतर्गत ये आएंगे। दूसरा देखिए, दूसरा आपको क्या नोट करना है, जो पेज सेटअप, पेज सेटअप के अंदर क्या क्या आ रहा है, margins, orientation, size, column, breaks, line number और हाई पेंशन। तो हाई, हाई पेंशन <laughs> ऐसे कुछ ये फंक्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं।
तो परीक्षा में भी ऐसे ही प्रश्न बनते हैं कि पेज लेआउट के अंतर्गत जो मार्जिन है या फिर ओरिएंटेशन है, साइज है, कॉलम है, ब्रेक्स है, लाइन नंबर है और हाई फंक्शन, जो ये फंक्शन हमको देखने को मिल रहे हैं वो किसके अंतर्गत देखने को मिलते हैं, तो पेज सेटअप। या फिर ऐसा पूछ लेगा जो मार्जिन है, ओरिएंटेशन है, साइज है, कॉलम है, ये किसके भाग हैं, तो पेज सेटअप के ये भाग हैं। ऐसे आपको नोट करना है। मैं आपको बता रहा हूँ, आपको हेडिंग डालनी है। देखिए मैं ये सब आपको लिखा नहीं रहा हूँ, सिर्फ आपको समझा रहा हूँ। आपको देखिए लिखा हुआ तो सब कुछ लिखा हुआ तो है ही ना, यहाँ पर सब कुछ तो लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, हेडिंग डालनी है और जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ आपको वैसे वैसे करना है। तो पेज सेटअप आपको हेडिंग डालनी है और margin, orientation, size, column, breaks, line number और जो यहाँ पर लिखे हुए हैं ये सारे के सारे आपको इसी में ऐड कर देने हैं। ये सब के सब किसके अंतर्गत आएंगे, पेज सेटअप के अंतर्गत आएंगे। सब आपको याद हो जाएगा, अभी हम पढ़ते हुए जाएंगे, सबका सब आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, आपको रटना बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। एक देखिए एक इमेज आपके ये माइंड में बना लीजिए, ऐसी एक इमेज अपने माइंड में आप बना लीजिए। उसके बाद देखिए पेज बैकग्राउंड, पेज बैकग्राउंड के अंतर्गत क्या क्या आता है, वाटरमार्क, पेज कलर और पेज बॉर्डर। प्रश्न बनेगा कि वाटर की पेज लेआउट के अंतर्गत वाटरमार्क किस फंक्शन में आता है, पेज बैकग्राउंड के अंतर्गत आता है, या वाटरमार्क किसका भाग है, पेज बैकग्राउंड का भाग है। वाटरमार्क क्या होता है, पेज कलर क्या होता है, पेज बॉर्डर क्या होता है, मार्जिन क्या होता है, ओरिएंटेशन क्या होता है, साइज कॉलम क्या होते हैं, सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा। फिलहाल आपको मैं जैसे कह रहा हूँ आप लोग वैसे नोट करते हुए जाइए। जो जो यहाँ पर लिखे हुए हैं ये सब कुछ मैं आपको अभी अच्छे से डिटेल में समझाऊंगा। चलिए ठीक है, पेज कलर किसके अंतर्गत आएगा, पेज बॉर्डर किसके अंतर्गत आएगा, तो ये सब के सब पेज बैकग्राउंड के अंतर्गत आएंगे। चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए अगला हमारे पास आता है पैराग्राफ। पैराग्राफ के अंतर्गत क्या क्या आता है, पैराग्राफ के अंतर्गत क्या क्या आएगा, इंडेंट, इंडेंट आएगा और स्पेसिंग, ये दो फंक्शन आते हैं, इंडेंट और स्पेसिंग। प्रश्न बनेगा कि पेज लेआउट के अंतर्गत इंडेंट और स्पेसिंग किसके अंतर्गत आते हैं, तो ये आते हैं पैराग्राफ के अंतर्गत। उसके बाद देखिए एक आता है हमारे पास अरेंज। अरेंज में क्या क्या आएगा, पोजीशन, ब्रिंग टू फ्रंट और सेंड टू बैक और टेक्स्ट रैपिंग। अभी दो फंक्शन यहाँ पर आपको दिख नहीं रहे हैं क्योंकि पेज थोड़ा बड़ा हो गया था, इसलिए मुझे इसको थोड़ा क्रॉप करना पड़ा। दो फंक्शन और आएंगे, एक ग्रुप का आएगा, एक ग्रुप यहाँ पर लिख लेंगे, एक ग्रुप का आता है और एक और आता है, एक मिनट मैं आपको देख के बताता हूँ कौन सा आता है, याद नहीं आ रहा है मुझे। हाँ, एक ग्रुप का आएगा और एक आता है रोटेट का। ऐसे रोटेट का भी एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है। तो और देखिए एक आता है टेक्स्ट रैपिंग का। इस प्रकार से ये ऑप्शन आपको किसमें मिलते हैं, ये मिलते हैं आपको अरेंज में। अभी आपको ये लिखा हुआ दिखा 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 दूंगा मैं, अरेंज वाला जो पूरा है पूरा का पूरा भी आपको हम लोग जो अरेंज वाला पढ़ेंगे सब कुछ आगे आपको लिखा हुआ दिखा दूंगा। तो इस प्रकार से आपको ये ध्यान रखना है कि थीम्स में, पेज सेटअप में, पेज बैकग्राउंड में, पैराग्राफ में और अरेंज में कौन कौन से फंक्शन आ रहे हैं। इस प्रकार से यहाँ से प्रश्न बनते हैं। वाटरमार्क किसमें आएगा, पेज कलर किसमें आएगा, ओरिएंटेशन किसमें आएगा, मार्जिन किसमें आएगा, इस प्रकार के प्रश्न यहाँ से बनते हैं। चलिए अब हम लोग एक एक करके इनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि इनके बारे में एग्जाम प्रश्न बनता है कि मार्जिन क्या होता है, ओरिएंटेशन क्या होता है, साइज कॉलम क्या होते हैं, इनके क्या कार्य रहते हैं, ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में बनते हैं। चलिए ठीक है, हम लोग आगे देखते हैं।
तो देखिए सबसे इसको हम लोग थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि ये देखिए इसको हम लोग कर लेते हैं और छोटा। ये देखिए थीम्स, सबसे पहले हमारे पास क्या था, थीम्स था। देखिए थीम्स के अंतर्गत हमें क्या क्या देखते हैं, थीम्स के अंतर्गत हम लोग क्या क्या होता है, देखिए इसको हम लोग जानना है। देखिए थीम्स से वर्क क्या करता है, इसका वर्क क्या रहता है पेज लेआउट के अंतर्गत। तो देखिए पेज लेआउट चल रहा है हमारा, और पेज लेआउट में जो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, थीम्स आता है। तो देखिए इसका प्रयोग फॉन्ट स्टाइल और फॉन्ट कलर चेंज करने के लिए करते हैं। देखिए आपको जो जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, जो भी मैंने लिखा हुआ है इसे क्या बोलते हैं, फॉन्ट बोलते हैं। अगर किसी भी कंप्यूटर में आप कुछ भी लिखते हैं वो किसी ना किसी फॉन्ट में तो लिखे रहते हैं। फॉन्ट का मतलब क्या होता है, स्टाइल। आप लोग जैसे कंप्यूटर का यूज करते होंगे, जैसे बहुत सारे उसमें फॉन्ट स्टाइल होते हैं, तो उन्हीं फॉन्ट स्टाइल को जैसे कि कभी कुछ है, देखिए कभी यहाँ पर ऐसे लिखा हुआ थीम से कोई टी लिखा हुआ है, कभी क्या होता है टी थोड़ा स्टाइलिश लिखा रहता है, कभी किसी किसी और तरीके से लिखा रहता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल बोलते हैं। और फॉन्ट कलर किसको बोलेंगे, फॉन्ट कलर देखिए यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर देखिए रेड कलर कर रखा है, तो हम इसको कहेंगे इस, इस फॉन्ट का कलर क्या है, रेड है। यहाँ पर देखिए इन फॉन्ट का कलर क्या है, यहाँ पर इन फॉन्ट का कलर क्या है, वो ब्लैक है। तो इस प्रकार हम लोग कहेंगे इन फॉन्ट का कलर क्या है, ब्लैक है। तो देखिए जो थीम्स हमारे पास आता है, थीम्स में जो हमारे को ऑप्शन मिलते हैं, अगर एग्जाम में प्रश्न बनता है कि कि फॉन्ट स्टाइल और फॉन्ट कलर चेंज करने का ऑप्शन हमको पेज लेआउट में कहाँ पर मिलता है, ऐसे ही प्रश्न बनेंगे तो हमको कहाँ पर से मिलता है, थीम्स वाले ऑप्शन में हमको ये मिलता है। तो देखिए इसको थोड़ा सा हम लोग प्रैक्टिकली भी हम लोग देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हम इसको देखिए थीम्स में आपको ये दिख रहा होगा, तो देखिए कलर, फॉन्ट और इफेक्ट, यहाँ पर देखिए आपको फंक्शन दिख रहे होंगे। तो जब मैंने थीम्स वाले में क्लिक करा, थीम्स वाले में देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक किया हुआ है, तो थीम्स में क्लिक करने के बाद देखिए मेरे पास कुछ ऑप्शन यहाँ पर खुल के आते हैं, ऑफिस, अपेक्स, एस्पेक्ट, सिविक, ऐसे करके कुछ यहाँ पर फॉन्ट जो स्टाइल है वो यहाँ पर खुल के आते हैं। अगर आप इसमें ऑफिस वाले में क्लिक करते हैं तो फॉन्ट स्टाइल चेंज हो जाएगा। मतलब इनमें से किसी में भी आप लोग फॉन्ट स्टाइल में अगर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपका जो फॉन्ट जो आपने लिख रखा है वो अपने आप चेंज हो जाएगा, यानी कि जो उसका स्टाइल है वो चेंज हो जाता है। कलर, यहाँ पर कलर में आप लोग क्या करेंगे, जैसे ही आप लोग कलर में क्लिक करते हैं तो आपको जैसे वहाँ पर जो बहुत सारे आपको फॉन्ट के कलर मिलेंगे। फॉन्ट का जो कलर रहेगा वाइट हो, ब्लैक हो, या फिर कैसा भी ऑरेंज हो, रेड हो, ब्लू हो, कैसा भी करना हो आपको वहाँ से कलर मिल जाएगा। बाकी जो इफेक्ट वाला जो है ये आपको फंक्शन आता है, अधिकांश इसका प्रयोग किस में होता है, पावर पॉइंट में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग यहाँ पर बहुत ही कम होता है, पावर पॉइंट में ही इसका प्रयोग किया जाता है। क्योंकि देखिए इफेक्ट, इफेक्ट का प्रयोग माइक्रोसॉफ्ट में कुछ नहीं, इफेक्ट यानी कि जब हम लोग कोई प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो वो तो पावर पॉइंट बनाई जाती है ना। पावर पॉइंट आप लोग जानते होंगे, एक्सेल होता है, पावर पॉइंट होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, ये किसके भाग होते हैं, ये जब हम लोग कोई ऑफिस के लिए कोई वर्क करते हैं, प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं, तो वहाँ पर पावर पॉइंट का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो जो इफेक्ट है, इफेक्ट का प्रयोग अधिकांश वहीं पर होता है, इसका प्रयोग हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। हालांकि अगर एग्जाम में प्रश्न बनता है कि इफेक्ट हमको जो, जो आपका जो फंक्शन है वो कहाँ पर मिलता है, तो थीम्स वाले ही ऑप्शन में आपको ये मिल जाता है।
तो देखिए इस प्रकार बहुत सारे थीम्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। चलिए ठीक है, अगला देख लेते हैं मार्जिन। तो थीम्स का प्रयोग क्या था, जहाँ पर हम लोग फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। ऐसे ही नोट करना है, थीम्स का प्रयोग क्या रहेगा, जहाँ पर हम लोग जो हमारे फॉन्ट हैं उनका कलर चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ये आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए अगला आता है मार्जिन। देखिए इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ऊपर नीचे तथा दाएं बाएं एक एक इंच सेट रहता है। इसमें आप खुद से कस्टमाइज करके भी मार्जिन लगा सकते हैं। फिलहाल आप लोग समझिए इसको, जब हम लोग प्रैक्टिकली, वैसे आपको समझ नहीं आ रहा होगा, जब हम लोग इसको प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आ रहा होगा। इसलिए कह रहा हूँ वीडियो पूरी देखिए, अगर आप लोग बीच बीच से देखते हैं कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो देखिए मार्जिन का मतलब क्या होता है पहले आपको ये समझना है। देखिए मार्जिन का मतलब पेज के चारों ओर छूटा हुआ हिस्सा होता है। देखिए जब भी आप एम एक्स वर्ड में कार्य करते हैं ना, तो आप लोग देखते होंगे जब आप कुछ भी लिखते हैं ऐसे करके लिखते हैं, तो देखिए यहाँ पर जैसे कुछ भी आप लोग टाइपिंग करते हैं तो ऐसे लिखते हैं ना, तो देखिए इसके चारों ओर क्या होता है, एक छूटा हुआ हिस्सा होता है। देखिए हमेशा देखेंगे आप लोग इसके चारों ओर क्या होता है, एक छूटा हुआ हिस्सा होता है, ऊपर नीचे दाएं बाएं कुछ ना कुछ जगह छूट ही जाती है। तो देखिए जब किसी भी डॉक्यूमेंट को टाइप करते हैं तो आप आपने नोटिस ज़रूर किया होगा कि पेज के चारों ओर राइट, लेफ्ट, टॉप और बॉटम यानी कि दाएं बाएं ऊपर नीचे कुछ जगह खाली हो जाती है। इसी खाली जगह, इस खाली जगह को को मार्जिन कहते हैं, जहां ना हम कुछ लिख सकते हैं और ना ही प्रिंटर उस जगह को प्रिंट कर सकता है। देखिए यहाँ पर हम लोग आते हैं मार्जिन में। देखिए फिलहाल आप लोग इसे ऐसे समझिए, फिर मैं आपको थोड़ा और अच्छे से समझाऊंगा। देखिए मार्जिन आपको यहाँ पर से ऑप्शन मिल रहा है। अब देखिए इसमें होता क्या है, जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि एक पेज है, माइक्रोसॉफ्ट का कोई पेज है, यहाँ पर देखिए इस पेज में जब आप लोग टाइपिंग करेंगे तो आप लोगों ने ये देखा होगा इसके अंदर ही आप लोग लिख पाते हैं। ये देखिए, तो ये जो यहाँ पर की जो जगह खाली रह जाती है ना, ये जगह जो खाली रह जाती है इसको ना तो आप लोग भर सकते हैं, ना ही जब कोई प्रिंट निकालते हैं इसमें ऐसे देखिए अब वाइट वो जगह जो रहती है वाइट रहती है तो वो प्रिंट में भी क्या आएगा। तो ये जो हमारी जगह रहती है मार्जिन रहती है। अब मार्जिन में वर्क क्या रहता है इसको हमको समझना है। देखिए मार्जिन में वर्क ये रहता है कि जो देखिए यहाँ पर मैंने एक मिनट, ये देखिए जो हमारा मार्जिन में वर्क रहेगा वो क्या रहेगा इसको आपको समझना है। मार्जिन देखिए, तो देखिए मैंने लिखा है मार्जिन का मतलब पेज के चारों ओर छूटा हुआ हिस्सा होता है। तो इसमें क्या होता है ना, जैसे हम लोग ये हमारा पेज है, कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं इस पेज की सेटिंग करते हैं। जैसे कि जैसे हमने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, इस लिखे हुए को हमको क्या करना है, थोड़ा इधर को बढ़ाना है, थोड़ा हमें इधर को बढ़ाना है, थोड़ा हमें ऊपर को करना है, थोड़ा हमें नीचे को करना है। कभी-कभी क्या होता है पेज की हम लोग सेटिंग करते हैं। तो देखिए साइज, या हम लोग कहें पेज का साइज हम लोग सेट कर रहे हैं। मार्जिन में क्या होता है देखिए, ये देखिए यहाँ पर लिखा हो पेज का जो मार्जिन होता है वो हम लोग सेट कर रहे हैं। देखिए जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, देखिए कहीं कहीं पर आपको ये दिख रहा होगा, देखिए ये ऊपर से जा रहा है, कहीं कहीं पर देखिए बिल्कुल देखिए ऊपर से जगह कम छूट रही है, देखिए यहाँ पर से। और देखिए और सारे ऑप्शन आप लोग आपको देखना है। देखिए कहीं कहीं पर क्या हो रहा है, देखिए जगह ज़्यादा छूट रही है, कहीं कहीं पर देखिए क्या होता है कि ये देखिए जगह बहुत कम छूट रही है। तो यहाँ पर से हमको करना क्या होता है, हमको जैसा पेज चाहिए होता है, अगर मुझे चाहिए कि हम मैं इस आकार में लिखता हूँ, मुझे चाहिए कि जो मैंने जो मैंने जो भी कुछ टाइप किया हुआ है मुझे कुछ इस तरीके का वो दिखे, तो मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। अगर मैं ये चाहता हूँ कि मैंने जो टाइप किया हुआ है मुझे वो इस तरीके का दिखे, तो मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। तो मार्जिन में यही होता है, जो आपका पेज है, जो आपने लिख रखा है, यानी कि जो आपने लिख रखा है, देखिए जब किसी डॉक्यूमेंट को टाइप करते समय क्या होता है कि चारों ओर, जैसे कि लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम में जो जगह खाली रह जाती है उसको हमें किस तरह से सेट करना है, तो उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, मार्जिन, यानी कि चारों ओर से छूटा हुआ हिस्सा, चारों ओर से जो छूटा हुआ जो हिस्सा रहता है वही क्या रहता है, मार्जिन रहता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है ना, दाएं बाएं एक एक इंच सेट रहता है। इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, खुद भी हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं, स्वयं भी हम लोग इसमें मार्जिन लगा सकते हैं। तो जो एक जो हम लोग कुछ लिख रहे हैं उसके चारों ओर का जो खाली हिस्सा रहेगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, मार्जिन कहते हैं। चलिए ठीक है, अगला हम लोग देख लेते हैं। अगला हमारे पास आता है क्या, ओरिएंशन, ओरी ओरिएंटेशन, मैं ओरिएंशन बोल रहा हूँ, सॉरी, ओरिएंटेशन। देखिए ये क्या होता है, देखिए ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन की मदद से पेज को खड़ा यानी कि पोर्ट्रेट या, या पट यानी कि लैंडस्केप करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इसमें by default portrait mode set रहता है। देखिए यहाँ पर से आपको समझना है ओरी ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है। ऐसे ही दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बनेगा कि पोर्ट्रेट और पट यानी पोर्ट्रेट और लैंडस्केप वाले जो फंक्शन है आपको किस में मिलते हैं, आपको मिलते हैं ओरिएंटेशन में। नोट करेंगे कि पेज लेआउट के अंतर्गत पोर्ट्रेट और लैंडस्केप वाले जो फंक्शन मिलते हैं वो किस में मिलते हैं, तो वो मिलते हैं आपको ओरिएंटेशन में, ये फंक्शन आपको देखने को मिलते हैं। अब देखिए पहले आपको ये समझना है कि ओरिएंटेशन जो ओरिएंटेशन नहीं, ओरिएंटेशन की मदद से पेज को खड़ा या पट, यानी कि देखिए यहाँ पर मैंने देखिए सब कुछ लिखा हुआ है। देखिए जैसे ही आप लोग एम एक्स वर्ड खोलते हैं, पेज लेआउट खोलते हैं, मार्जिन के बगल में ही देखिए ओरिएंटेशन वाला जो आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करते हैं आपको दो ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं, कौन कौन से, पोर्ट्रेट का और लैंडस्केप का। तो यहाँ पर से देखिए थोड़ा सा हम और नीचे चलते हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए जब भी आपको क्या करना होता है एम एस वर्ड में, जब भी आप कोई लेटर लिखते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं वो इस शेप में दिखे, देखिए आप लोग जब कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं ना, एक फ़ोटो आप लोग तिरछी करके क्लिक करते हैं, एक फ़ोटो आप लोग खड़ी करके क्लिक करते हैं। जो खड़ी करके फ़ोटो क्लिक करते हैं उसे बोलते हैं पोर्ट्रेट, और जो देखिए कोई इस प्रकार से जो आती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लैंडस्केप, इसको हम लोग बोलते हैं। तो आपको जो फंक्शन मिल रहे हैं वो किस में मिल रहे हैं, ये मिल रहे हैं आपको ओरिएंटेशन वाले फंक्शन में। तो ऐसे ही दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बनता है, पोर्ट्रेट हो या आपने जो, जो भी आपने एम एस वर्ड में जो भी टाइप किया हो, जो भी आप वहाँ पर फ़ोटो हो या फिर कुछ भी हो, उसको आपको अगर पोर्ट्रेट मोड में लाना है या लैंडस्केप मोड में लाना है तो आपको किस फंक्शन में जाना पड़ेगा, तो आपको ओरिएंटेशन वाले फंक्शन में जाना पड़ेगा। ऐसे ही दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बनेंगे, और कैसे ही प्रश्न नहीं बनेंगे यहाँ पर, इसी प्रकार से यहाँ से प्रश्न आपके बनेंगे। चलिए ठीक है, फिर देखिए अगला आता है साइज। साइज में क्या है, इसकी मदद से बनाए गए डॉक्यूमेंट या लिए हुए नए पेज को आकार देने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जिसमें आप खुद से पेपर साइज ऐड भी कर सकते हैं। इसमें by default letter size set रहता है जो कि 8.5 इंच चौड़ाई और 11 इंच लंबाई होती है। अगर हम लोग कोई छेड़खानी ना करें, अगर एम एस वर्ड में हम लोग जाते हैं, सीधे हम लोग टाइप करने लग जाते हैं, हम कोई छेड़खानी नहीं करें, तो ऑटोमेटिकली ही वहाँ पर 8.5 इंच चौड़ाई और 11 इंच की लंबाई के साथ हमारे पास जो सामने दिखता है वो लेटर हम लोग को टाइप करने को मिलता है। हालांकि अगर आपको अपनी ज़रूरत के अनुसार इसको आप लोग चेंज भी कर सकते हैं। तो देखिए उसी चेंज के बारे में हम लोग हम लोगों को पढ़ना है। तो अगर आप लोग कुछ भी टाइप कर रहे हैं, उसको जो भी आपको साइज़ देना है तो उसके लिए आपको साइज़ वाले ऑप्शन में जाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर ओरिएंटेशन वाला जो आपका जो फंक्शन था ना, उसी के बगल में ही आपको ये मिलेगा साइज वाला ऑप्शन। तो देखिए इसमें क्या होता है, देखिए थोड़ा सा हम लोग नीचे चलते हैं। ये देखिए इसमें क्या होता है, जैसे कि आप लोग कुछ कुछ भी टाइपिंग, ये देखिए आपके सामने, यानी कि ऐसा एम एक्स वर्ड जब आप लोग ऑन करते हैं तो ऐसा ही आपको पेज वहाँ पर देखने को मिलता है जिसमें आप लोग टाइप करते हैं। तो अगर आप लोगों को जो, जो आप जो भी टाइप कर रहे हैं उसका जो लेटर आप लोग बना रहे हैं उसका आपको साइज क्या रखना है, उसका आपको क्या साइज रखना है, उसका जो आपको ऑप्शन मिलता है वो किस में मिलेगा, साइज वाले ऑप्शन में ही मिलेगा। ये तो काफ़ी आसान हो गया, यानी कि जो भी आप लोग पत्र टाइप कर रहे हैं उसका जो साइज है उसका साइज आपको क्या करना है, किसी भी आकार में लाना है, यानी कि 8.5 इंटू इलेवन या फिर ग्यारह गुणा सत्रह किसी में भी आपको लाना है। तो ये जो फंक्शन आपको मिलता है ये कहाँ मिलेगा, साइज वाले ऑप्शन में ही मिलेगा। हालांकि बहुत आसान हो गया, ये तो आएगा ही नहीं साइज का, तो वैसे ही आपके सामने साइज आ गया है। हो सकता है आ भी जाए, तो आपको याद रखना है, हर चीज़ आपको याद रखनी है। तो कोई भी आप लोग लेटर टाइप कर रहे हैं, टाइप करते समय उसको क्या साइज़ देना है, उसके साइज़ को बदलने के लिए हमको वो फंक्शन कहाँ मिलता है, साइज में ही मिलता है। तो चलिए ठीक है, देख लेते हैं हम लोग अगला। फिर देखिए साइज में देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं लेटर का, और देखिए ग्यारह गुणा सत्रह, eight point five into eleven, eight point five into fourteen, eleven point six nine into sixteen point five four. तो बहुत सारे आपको यहाँ पर फंक्शन देखने को मिलते हैं, आपको जैसी ज़रूरत है आप लोग उसको चेंज कर सकते हैं। चलिए जहाँ तक है आपको दोस्तों समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा है तो बिल्कुल कमेंट करके बताइए कि समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है तो भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं ताकि मुझे पता लगता रहे। फिर देखिए अगला आता है कॉलम। इस कॉलम का क्या कार्य रहता है, देखिए कॉलम का प्रयोग अधिकतर कॉलम वाइज लिखने के लिए प्रयोग करते हैं। इसमें आपको एक दो तीन कॉलम तथा एक दो तीन का चार पाँच छः भी मिलते हैं। हालांकि मैंने एग्जाम्पल के लिए लिखा हुआ एक दो तीन। तो कॉलम देखिए आपको एक दो तीन कॉलम तथा लेफ्ट राइट का ऑप्शन मिल जाएगा। खुद से कस्टमाइज करने के लिए भी मोर कॉलम में जाकर सेट कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि कॉलम का क्या चक्कर है। देखिए मान लिया कि आप लोग कुछ टाइप कर रहे हैं, ये आपके सामने एक स्क्रीन बनी हुई है आपके कंप्यूटर में। अगर आप लोग ये चाहते हैं, देखिए आपने कोई पैराग्राफ यहाँ पर लिख लिया है, आपने कोई भी यहाँ पर पैराग्राफ लिखा है। अब आप लोग क्या चाहते हैं, आप लोग चाहते हैं कि मैं जो भी मैंने पैराग्राफ लिखा है ये एक कॉलम में बढ़ जाए। यानी कॉलम क्या होते हैं, देखिए कॉलम क्या होते हैं, ये हो गए ना हमारे कॉलम। आप ये चाहते हैं जो भी मैंने लिखा हुआ है कॉलम वाइज बढ़ जाए। आपको करना क्या है, आपको अगर ये चाहते हैं मैंने जो भी कुछ लिखा हुआ है कॉलम वाइज बढ़ जाए, तो आपको करना क्या है, इस कॉलम वाले ऑप्शन में आपको जाना है। और देखिए ऑप्शन में जाने के बाद आपको देखिए कितने कॉलम चाहिए, यहाँ पर आपको ऑप्शन देगा, आपको यहाँ पर कितने कॉलम चाहिए, एक चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए, चार चाहिए, पाँच चाहिए, कितने ऑप्शन चाहिए। अब देखिए आपने कुछ लिखा, मान लिया, कुछ लिखने के बाद आपको उसे कॉलम में बांटना। देखिए ये आपने कुछ लिख दिया कंप्यूटर में, आपने ऐसे कुछ लिखा, यहाँ पर देखिए बहुत सारी आपने यहाँ पर चीज़ें लिख दी, टाइपिंग कर दी। अब आप लोग चाहते हैं मुझे इसके तीन कॉलम चाहिए, तीन कॉलम चाहिए, तो आपको जैसे ही थ्री में क्लिक करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली जो भी आपका पैराग्राफ लिखा हुआ है ये पूरा का पूरा तीन कॉलम में अपने आप बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न बन सकता है कि किसी भी, जब आप लोग अपने कंप्यूटर में या फिर आप लोग अपने वर्ड में कुछ भी टाइप करते हैं तो जो भी आपने लिखा हुआ है उसको तीन भागों में बांटने के लिए, चार भागों में बांटने के लिए वहाँ पर कॉलम ऑप्शन में नहीं मिलेगा आपको, या फिर कहीं पर भी प्रश्न में आपको कॉलम वहाँ पर शब्द का प्रयोग नहीं करेगा। आपके सामने ये कहेगा कि उस जो भी आपने पत, जो भी आपने लेटर लिखा हुआ है, जो भी आपने टाइप किया हुआ है, उसको दो भागों में, तीन भागों में, चार भागों में बांटने के लिए आपको किस, किस फंक्शन का प्रयोग करना पड़ेगा, तो आपको कॉलम वाले फंक्शन का प्रयोग करना पड़ेगा। ऐसी ही शब्दावली आपसे वहाँ पर पूछी जाएगी। तो कॉलम का कार्य क्या है, अगर आपने देखिए कोई लेटर लिखा है या कोई भी कुछ भी आपने टाइप किया हुआ है, उसको आपको दो भागों में, तीन भागों में, देखिए आप यहाँ पर इसको चार भागों में बांट सकते हैं। आप इसको देखिए, अगर मैं ये एक कहानी लिखता हूँ, मान लिया कि एक शेर था, उसके दो बच्चे थे, ऐसे करके जो भी मैं लिखता हूँ, और वह जंगल में रहता था, ऐसे करके कुछ भी लिखता हूँ। अब देखिए मैंने मान लिया उसको चार भागों में डिवाइड कर लिया, ऐसे करके चार भागों में उसको डिवाइड कर लिया। अब देखिए कैसे आएगा कि यहाँ पर ऐसे आएगा, एक शेर था, उसके दो बच्चे थे, वह जंगल में रहता था, बड़ी शान से रहता था। इस प्रकार से ये जो भी आपने बात लिखी है कॉलम में डिवाइड हो जाती है। तो ये बात आप लोग समझ गए होंगे। चलिए ठीक है, और देखिए मोर कॉलम, यहाँ पर मोर कॉलम वाला आपको एक ऑप्शन मिलता है। इस मोर कॉलम में जाके क्या होगा, मोर कॉलम में जाके आपको जितने भी ऑप्शन चाहिए होंगे ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग अगले उसमें पेज ब्रेक में। पेज ब्रेक क्या होता है, ये भी महत्वपूर्ण है। पेज ब्रेक देखिए, इसका प्रयोग पैराग्राफ लाइन को बदलकर आगे की लाइन को पेज, आगे की लाइन को दूसरे पेज में ले जाने के लिए करते हैं। इसको पेज ब्रेक कहा जाता है। उसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एंटर। देखिए इसको आपको समझना है, हालांकि अभी मैंने बोला है तो आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन सब कुछ आपको समझाऊंगा प्रैक्टिकली तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए उसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कॉलम ब्रेक की मदद से एक कॉलम में लिखे हुए डेटा को दूसरे कॉलम में भेज सकते हैं। देखिए यहाँ पर से होता क्या है ना, जैसे कि।
एक शब्द यहाँ पर आया है पेज ब्रेक का, एक शब्द यहाँ पर आया है कॉलम ब्रेक का, और देखिए एक शब्द यहाँ पर आएगा टेक्स्ट, टेक्स्ट रैपिंग का। तीन शब्द यहाँ पर आएंगे, तीन शब्द का आपको यहाँ पर समझना है और यही दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसी तरीके से आपसे ये पूछा जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं पेज ब्रेक के बारे में। देखिए होता क्या है, मान लिया कि आप लोग यहाँ पर कुछ टाइप करते हैं, देखिए सब कुछ आपको प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ और आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। देखिए एक कंप्यूटर आप लोग ऑन करते हैं, एम एस वर्ड आपको ऑन करते हैं, आपने सब कुछ टाइप कर लिया। यहाँ पर आपने थोड़ा सा हम लोग इसको और नीचे करते हैं, पेज में थोड़ा वाइट वाइट ले लूँ तो आपको और बेटर समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर आपने क्या किया, आपने एम एस वर्ड में गए, आपने यहाँ पर क्या किया, टाइपिंग कर ली, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें टाइपिंग कर ली। तो देखिए टाइपिंग करने के बाद अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, इसको देखिए, इसको भी हमको देखना पड़ेगा। देखिए टाइपिंग करने के बाद ही हमसे क्या कह रहा था कि देखिए कहाँ गया, एक मिनट, थोड़ा सा पेज सेट कर लें हम लोग, पेज सेट करने में थोड़ी दिक्कत होती है। देखिए ये देखिए पेज ब्रेक, ये हमसे ये कह रहा था कि देखिए चलिए मैं यहीं पर इसको बना लेता हूँ, छोटा बना लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए यहाँ पर मैंने मान लिया बहुत सारी चीज़ें टाइपिंग कर ली एक वर्ड में, जैसे ही हम लोग एम एक्स वर्ड खोलते हैं हमने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें टाइपिंग कर ली। अब देखिए ये क्या कहता है कि इसका प्रयोग पैराग्राफ लाइन को बदलकर आगे की लाइन को दूसरे पेज में ले जाने के लिए करते हैं। देखिए मान लिया कि मैंने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी, अब मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर से देखिए, अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको ऐसे ही समझा देता हूँ। देखिए मान लिया इसको आप लोग समझ लीजिए क्योंकि थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, ये सही लगेगा। देखिए ये मान लिया कि हमने किसी भी एम एस वर्ड में ये सारी चीज़ें टाइप करी हैं, ये आप लोग स्क्रीन समझ लीजिए, आपके कंप्यूटर की स्क्रीन है, आपको कंप्यूटर की स्क्रीन इसको समझना है। तो आपने देखिए इसको कंप्यूटर की स्क्रीन मान लिया और आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन पर ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। देखिए इतनी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, तो आप ये चाहते हैं कि यहाँ पर से, यहाँ पर से जो भी चीज़ें नीचे को आ रही हैं, इतनी चीज़ें, अब देखिए क्या होता है कि जब आप कंप्यूटर में कुछ लिखते हैं ना, उसमें जैसे, जैसे मान लिया एक कंप्यूटर का एक पेज आया, ये पेज पूरा भर गया तो उसके नीचे क्या होगा, दूसरा पेज आएगा, उसके नीचे तीसरा पेज आएगा, ऐसे कई सारे पेज उसमें आते हैं। तो आप ये चाहते हैं कि यहाँ पर से जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं, यहाँ पर को नीचे को जो भी चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं वो यहाँ पर से एक ही बार में एक क्लिक करने पर सारी की सारी इस वाले पेज में आ जाएं। वो कैसे आएंगी, तो वो कैसे आएंगी उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पेज ब्रेक वाले ऑप्शन में जाना पड़ेगा। पेज ब्रेक वाले ऑप्शन में आप लोग जाएंगे, जो आपका माउस का जो कर्सर है उस कर्सर को आपको यहाँ पर लाना है। कहाँ पर, जहाँ पर से, जहाँ पर से भी, यहाँ पर से, यहाँ पर से, यहाँ पर से, जहाँ पर से भी आपको वो चीज़ें अगले पेज में ले जानी हो, यानी कि अगले जो उसका नीचे वाला पेज आ रहा है तो आपको वहाँ पर लाना है और लाने के बाद आपको पेज ब्रेक वाले ऑप्शन में जाना है। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करते हैं आपका जो भी यहाँ पर डाटा लिखा हुआ होगा वो सारा का सारा इस वाले पेज में आ जाएगा। अच्छे से समझ में आ गया होगा आपके। और देखिए अगर आप कंट्रोल प्लस एंटर इसकी शॉर्ट की है, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले कि पेज ब्रेक की शॉर्ट की क्या होती है, आपको याद रखना है कंट्रोल प्लस एंटर इसकी शॉर्ट की होती है। यानी कि एक पेज से यानी कि एक पेज में जो भी कुछ लिखा हुआ है इस पेज से दूसरे पेज में हमको कुछ भी ले जाना है तो हमको किस वाले ऑप्शन का या किस फंक्शन का हमको प्रयोग करना पड़ेगा, पेज ब्रेक का। यहाँ से देखिए मैं मुझे यहाँ से जो भी चीज़ें नीचे यहाँ लिखी हुई है ये सारी की सारी यहाँ पर ले जानी है, तो मुझे किस ऑप्शन का प्रयोग करना है, पेज ब्रेक का। तो प्रश्न कैसे बनेगा, प्रश्न ऐसे बनेगा जब भी आप एम एस वर्ड में एम एस वर्ड में टाइपिंग करते हैं, अगर आपको एक मान लिया कोई भी आपको जहाँ पर आपको टाइपिंग कर रहे हैं जो भी पैराग्राफ है आपका, उस पैराग्राफ में से बीच में से बीच में से किसी भी चीज़ को उठा के अगर दूसरे वाले पेज में उसे ले जाना हो तो आप लोग किस फंक्शन का प्रयोग करेंगे, पेज ब्रेक फंक्शन का प्रयोग करेंगे। देखिए हो भी यही रहा है ना, हमारे पास ये पूरा पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ में इस पैराग्राफ में हमें क्या करना है, यहाँ पर से कोई भी चीज़ नीचे ले जानी है, किसी पैराग्राफ में कहीं पर से भी किसी चीज़ को अगले एक पेज से दूसरे पेज में ले जाने के लिए हमें किस फंक्शन का प्रयोग करना पड़ रहा है, पेज ब्रेक का, पेज ब्रेक फंक्शन का प्रयोग करना पड़ रहा है। चलिए ठीक है, पेज ब्रेक आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद देखिए आता है कॉलम ब्रेक। कॉलम ब्रेक मैंने अभी आपको कॉलम पढ़ाया ना, वही सेम है बिल्कुल। देखिए कॉलम ब्रेक भी सेम है। देखिए ये मान लिया कंप्यूटर की स्क्रीन है, अब देखिए कंप्यूटर की स्क्रीन है, मान लिया कि ये आपके कॉलम बने हुए, जैसे आप कॉलम का प्रयोग करते हैं किसी भी टाइपिंग में, अगर जब ये तभी काम करेगा जब आप एक कॉलम में कोई कार्य करते हैं। देखिए कॉलम में क्या हुआ, आपने यहाँ पर देखिए मैं बहुत सारी चीज़ें आपको लिखने को दिख रही है ना, इसके पेज एक कॉलम ग्राफ बदलने के लिए यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अब आप लोग ये चाहते हैं कि जो मैंने ये बदलने के लिए है ये इसके बाद जो भी चीज़ें लिखी हुई आ रही हैं ये सारे के सारे यहाँ पर आ जाएं, एक कॉलम से दूसरे कॉलम में। देखिए लिखा हुआ है ना, एक कॉलम से दूसरे कॉलम में। आपको करना क्या है, जो आपका माउस का कर्सर है उसको आपको यहाँ पर लाना है और यहाँ पर लाने के बाद आपको क्या करना है, जो आपको कॉलम ब्रेक वाला ऑप्शन मिलेगा उसमें आपको क्लिक करना है, जो भी यहाँ पर लिखा हुआ होगा सारा का सारा यहाँ पर चला जाएगा। तो ये भी प्रश्न बनेगा कि किसी भी कॉलम में या फिर किसी भी जिस समय आप अपने कंप्यूटर में कार्य करते हैं, एम एस वर्ड में कार्य करते हैं, एक एक कॉलम से दूसरे कॉलम में ले जाने के लिए आपको किस किस फंक्शन का प्रयोग, एक कॉलम से किसी भी चीज़ को दूसरे कॉलम में ले जाने के लिए या फिर एक कॉलम से एक कॉलम में जो भी आपने कुछ लिखा हो उसको दूसरे कॉलम में ले जाने के लिए आपको किस फंक्शन का प्रयोग करना पड़ेगा, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, कॉलम ब्रेक का यहाँ पर आपको प्रयोग करना पड़ेगा। ब्रेक आपको याद रखना है। चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए अगला आता है टेक्स्ट रैपिंग। टेक्स्ट रैपिंग क्या होता है, इसको भी आपको समझना है। तो देखिए टेक्स्ट रैपिंग क्या होता है, टेक्स्ट टेक्स्ट रैपिंग को पैराग्राफ बदलने के लिए प्रयोग करते हैं जो कि एंटर बटन दबाने से होता है। देखिए टेक्स्ट रैपिंग की मदद से किसी पैराग्राफ में कहीं पर क्लिक करके उसके आगे के लिखे हुए डेटा को एक नए पैराग्राफ की तरह बना सकते हैं। देखिए इसको भी हम लोग समझेंगे। देखिए मान लिया कि आपने एक कार्य कर रहे हैं किसी कंप्यूटर में, मान लिया कि ये कोई कंप्यूटर की स्क्रीन है। अब देखिए आप लोग ये चाहते हैं कि अभी तक तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, जो हमारा जो कॉलम ब्रेक था उसमें एक कॉलम से दूसरे कॉलम में वहाँ पर चीज़ें चली जा रही थी, और दूसरा क्या था हमारे पास ब्रेक वाला ऑप्शन था सबसे ऊपर वाला पेज ब्रेक का, उसमें क्या हो रहा था, जैसे ही हम लोग जहाँ पर से कर्सर को ला रहे थे वहाँ पर लाने पर हम लोग पेज ब्रेक में क्लिक कर रहे थे तो सारा का सारा डाटा कहाँ जा रहा था, दूसरे वाले पेज में चला जा रहा था। लेकिन टेक्स्ट रैपिंग में क्या होता है, टेक्स्ट रैपिंग में क्या होता है, जैसे कि मान लिया हमारे पास एक, हमने एक कंप्यूटर की स्क्रीन है, ये सारी चीज़ें एक कंप्यूटर की स्क्रीन में लिखी हुई हैं। अब मैं ये चाहता हूँ कि मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ पर से जो भी, देखिए मैं ये चाहता हूँ कि देखिए मैं चलो यहाँ पर से लेता हूँ, यहाँ पर से मैं ये चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पर से जो भी चीज़ें लिखी हुई है इतनी सारी, ये एक नए पैराग्राफ की तरह नीचे को आ जाएँ, मतलब इसी पेज में आए, इसी पेज में आ जाएँ, इसके नीचे को आ जाएँ नए पैराग्राफ की तरह। कैसे, जैसे कि मान लिया मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख दी हैं। अब मैं ये चाहता हूँ कि बीच से कोई चीज़ उठा के मैं इसको एक नए पैराग्राफ की तरह बना दूँ। तो यहाँ पर से जब जैसे ही मैं यहाँ पर कर्सर लाता हूँ और कर्सर लाने के बाद जैसे ही मैं टेक्स्ट रैपिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ तो ये जितनी भी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई आपको मिलती हैं, ये यहाँ पर से हट के एक इसी पेज में, इसी पेज में ये एक नए, जैसे एक पैराग्राफ तो ऊपर चल रहा है ना, ऐसा ही एक पैराग्राफ नीचे और बन जाएगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेक्स्ट रैपिंग। तो ये भी प्रश्न बनेगा कि जब आप एम एस वर्ड में कार्य करते हैं तो एक पैराग्राफ में से एक नया पैराग्राफ बनाने के लिए, एक पैराग्राफ में से एक नया पैराग्राफ बनाने के लिए आपको किस फंक्शन का प्रयोग करना पड़ेगा, तो आपको करना पड़ेगा टेक्स्ट रैपिंग का। चलिए ठीक है, ये भी आप लोग तीन फंक्शन यहाँ से आप लोग समझ गए होंगे, इन्हीं के बारे में दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए ये आपको कहाँ से मिलेंगे ये फंक्शन, देखिए वैसे ही आपको कॉलम से के बगल में आप लोग जाएंगे ना, आपको ब्रेक से का एक ऑप्शन मिलेगा, तो उसी में आपको देखिए पेज, कॉलम और टेक्स्ट रैपिंग के यहाँ पर से ऑप्शन मिलते हैं। बाकी कुछ ऑप्शन आपको और मिलते हैं, जैसे नेक्स्ट पेज का हो गया, नेक्स्ट पेज का हो गया, कंटिन्यूस का हो गया, ये इवन और ऐसे ही आपको ऑप्शन और मिलते हैं। ये भी आप नोट कर लीजिए, ये ऑप्शन आपको कहाँ मिलेंगे, इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन आप नोट कर लीजिए कि कंटिन्यूस हो, इवन पेज, ऑड पेज, ये फंक्शन हमें कहाँ मिलते हैं, ये फंक्शन हमें ब्रेक्स में ही मिलते हैं। चलिए ठीक है, अगले फंक्शन की ओर बढ़ते हैं। अगला फंक्शन क्या है, Line line number. Line number से में क्या होता है, देखिए लाइन नंबर की मदद से हमारे, हमारा हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, हमारे हमारे पेज तथा पैराग्राफ कितनी लाइन में लिखा हुआ है उसे देखने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। मान लिया कि आपने कोई पैराग्राफ लिखा, आपने कोई पैराग्राफ लिखा, देखिए पैराग्राफ लिखा आपने, बहुत सारी इसमें लाइनें लिख दी। आप लोग ये चाहते हैं कि मैंने यहाँ पर कितनी लाइन लिखी है, आप गिनेंगे तो नहीं, आपको क्या करना है, सारा का सारा पैराग्राफ आपको सेलेक्ट करना है। देखिए कोई भी आप लोग कंप्यूटर में वर्क करते हैं ना, किसी भी चीज़ के लिए आपको सबसे पहले उसे सेलेक्ट करना पड़ेगा, कंट्रोल ऑल करके उसको सेलेक्ट करेंगे तभी ये फंक्शन कार्य करते हैं। तो कंट्रोल ऑल करके आपने क्या किया, इसको सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद आपने क्या किया, लाइन नंबर वाले ऑप्शन में गए और यहाँ पर लाइन नंबर जैसे ही ऑप्शन जाएंगे, जितनी भी लाइन यहाँ पर लिखी होंगी तो उसके नीचे एक दो तीन चार पाँच ऐसे ऑप्शन यहाँ पर देखने को आपको मिल जाते हैं। चलिए ठीक है, ये भी प्रश्न बन सकता है कि जैसे जब आप एम एस वर्ड में कोई पैराग्राफ अगर टाइप करते हैं तो उस पैराग्राफ में नंबरिंग करने के लिए और नंबरिंग करने के लिए या पैराग्राफ कितनी लाइन में लिखा हुआ है इस चीज़ को जांचने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग करेंगे, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, लाइन नंबर का यहाँ पर हम लोग प्रयोग करते हैं। चलिए ठीक है, फिर देखिए यहाँ पर से आपको कुछ फंक्शन मिलते हैं, जैसे ही आप लोग ब्रेक से के नीचे लाइन नंबर का आपको ऑप्शन मिलेगा। नन, नन का मतलब ये हो गया अगर आपने वहाँ पर लाइन नंबर करी है, जैसे अगर आप चाहते हैं कि जो, जो भी लाइन नंबर है वो हट जाए तो आपको नन में करना है। Continuous restart each page, restart each section, मतलब देखिए सेक्शन वाइज भी होता है। सेक्शन क्या होता है, देखिए सेक्शन भी हम लोग समझ लेते हैं। देखिए लाइन नंबर तो आपको बता चुका हूँ ना, ईच पेज, देखिए ईच पेज का मतलब क्या होता है, हर पेज में लाइन नंबरिंग हो जाए। ईच सेक्शन, देखिए कभी-कभी क्या होता है ना, एक पेज के अंदर कई सारे सेक्शन हमको देखने को मिलते हैं, ऐसे सेक्शन हमको देखने को मिलते हैं। तो सेक्शन में ऐसे ही प्रश्न बन सकता है कि एम एस वर्ड में कार्य करते समय सेक्शन में, सेक्शन में हमको लाइन नंबर का प्रयोग करने के लिए किस फंक्शन में जाना पड़ेगा, या फिर नंबर का प्रयोग करने के लिए उन सेक्शन में नंबरिंग करने के लिए ऐसे करके शब्दावली का प्रयोग होगा। सेक्शन में नंबरिंग करने के लिए हमें किस फंक्शन का प्रयोग करना पड़ेगा, लाइन नंबर का प्रयोग करना पड़ेगा। एक सेक्शन, दो सेक्शन, तीन सेक्शन, चार सेक्शन, इनको हम लोग सेक्शन बोलते हैं। जो आपको दिख रहे हैं ना, इनको बोलते हैं सेक्शन। तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं सेक्शन में हो या फिर जो हमारे पास पैराग्राफ लिखा हुआ है उसमें हमको नंबरिंग करनी हो, उसके लिए हम लोग नाइन नंबर्स, लाइन नंबर्स वाले फंक्शन का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर ये भी आपको ऑप्शन मिलते हैं, तो बात सब में एक ही है, लाइन नंबरिंग का प्रयोग यहाँ पर किया जा रहा है। चलिए आगे हम लोग अगला देख लेते हैं। अगला आता है हाइफनेशन। हाइफनेशन का प्रयोग क्या है? हाइफनेशन का प्रयोग उस समय करते हैं जब हमारी लिखी हुई टेक्स्ट पैराग्राफ रैपिंग होकर दूसरे लाइन में आती है और कुछ शब्द ऊपर वाले पैराग्राफ में रह जाते हैं और छोटा सा डैश लगकर जो बाकी का बचा हुआ है वो नीचे वाले पैराग्राफ में उसका बचा हुआ शेष भाग आ जाता है, उसे ही हाइफनेशन कहा जाता है, जो ऑटोमेटिक तथा मैनुअली दोनों होता है। चलिए इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। देखिए मान लिया कि आप लोग किसी कंप्यूटर में कार्य कर रहे हैं। अब कार्य करते समय क्या होता है, कभी-कभी अगर आप इस फंक्शन का प्रयोग करना चाहते हैं तभी, वैसे नहीं आता है। देखिए मान लिया आपने लिखा, जैसे कि आप लोग कुछ लिखते हैं आवश्यकता अनुसार, यहाँ पर से आपने लिखना शुरू किया आवश्यकता अनुसार। अब देखिए यहाँ पर आवश्यकता अनुसार आप लोग लिख रहे हैं तो यहाँ पर देखिए जगह कम पड़ जा रही है, जगह कम पड़ जा रही है तो यहाँ पर डैश एक हम लोग प्रयोग करते हैं, डैश शब्द का। डैश डैश शब्द का मतलब क्या है कि जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है उसका आधा बचा हुआ भाग हम लोग यहाँ पर नीचे लिख रहे हैं। आओ जो अब जो भी लिखना है आपको आवश्यकता अनुसार यहाँ पर से इसको लिखेंगे, आवश्यकता अनुसार जो भी आपका बचा हुआ हिस्सा है हम लोग यहाँ पर उसे नीचे को लिखेंगे। तो डैश शब्द का जहाँ पर प्रयोग हो रहा है, जिस वर्ड में हम लोग को प्रयोग मिलता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, हाइफनेशन। तो आपको ये भी याद रखना है कि हाइफनेशन का प्रयोग वहाँ पर करते हैं जब हम लोग कोई वर्ड लिखते हैं और वो उस लाइन पर नहीं आ पाता है, अंत में जगह नहीं बचती है, तो उसका आधा बचा हुआ जो भाग रहता है हम लोग अगली लाइन में लिखते हैं एक डैश लगाकर। तो ये भी आपको याद रखना, डैश का प्रयोग यहाँ पर हो रहा है। तो जिस वर्ड को लिखने के लिए आधा वर्ड ऊपर वाली लाइन में लिखा रहता है और आधा वर्ड नीचे वाले लाइन में लिखा रहता है, तो वहाँ पर जो हम लोग डैश लगा रहे हैं वो डैश हमें किस फंक्शन में मिल रहा है या उस डैश को क्या बोलते हैं, हाइफनेशन, यानी कि हाइफनेशन जो हमारा फंक्शन है उसके द्वारा ही ये कार्य हम लोग करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमको दो फंक्शन मिलते हैं, ऑटोमेटिक या मैनुअल। यानी ऑटोमेटिक का मतलब ये होता है कि ऑटोमेटिक अगर आप उसको कर देंगे तो जो भी आप लोग वर्ड लिखते रहते हैं, अगर मान लिया कि यहाँ पर वो वर्ड पूरा नहीं हो पाता है, ऑटोमेटिकली वो क्या होगा, यहाँ पर नीचे अपने आप आ जाएगा डैश लगकर। मैनुअली में आपको करना पड़ता है, मैनुअली जैसे आप करेंगे तो आपको वहाँ पर वर्ड दिखाएगा और आपको बताएगा कि आपने इस वर्ड को सेलेक्ट किया है यहाँ पर डैश लगाने के लिए। तो इन फंक्शन का प्रयोग आपको यहाँ पर ऐसे करने को मिलेगा। ये आपको कहाँ मिलेगा, ब्रेक से लाइन नंबर और यहाँ पर आपको हाइफनेशन में देखने को, ब्रेक्स और लाइन नंबर के नीचे ही आपको ये हाइफनेशन वाला जो फंक्शन है वो आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए नन ऑटोमेटिक मैनुअल, बाकी हाइफनेशन ऑप्शन अन्य ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन प्रश्न आपको डैश वाला ही मिलेगा, डैश का प्रयोग। चलिए ठीक है, आगे हम लोग देख लेते हैं वाटर मार्क। वाटर मार्क कई सारे एग्जाम में मैं देखता हूँ, कंप्यूटर में जहाँ पर पूछा जाता है ये पूछ लिया गया कई बार। वाटर मार्क क्या होता है अधिकांश बच्चे जानते ही होंगे, फिर भी जो नहीं जानते हैं वो इसको समझ लें। पेज के बीच में वाटर मार्क लगाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जिसमें पिक्चर तथा टेक्स्ट वाटर मार्क लगा सकते हैं और टेक्स्ट वाले ऑप्शन में फॉन्ट स्टाइल कलर सब कुछ चेंज कर सकते हैं। देखिए इसको हम लोग समझेंगे अपने आ, उसमें एग्जाम्पल से। देखिए सबसे पहले करना क्या है, जहाँ ब्रेक से लिखा हुआ आया था उसके बगल में आपको वाटर मार्क का आपको ऑप्शन मिल जाता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, अब देखिए मान लिया कि आपने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, कुछ जो भी लिखा हुआ है उसको सेलेक्ट करेंगे और वाटर मार्क वाले ऑप्शन में जाएंगे। सेलेक्ट करने के लिए क्या करना है, कंट्रोल और कंट्रोल ऑल, कंट्रोल ऑल में क्लिक करेंगे और ये सारा का सारा आपका सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको वाटर मार्क में जाना है और देखिए यहाँ पर से किसी में भी क्लिक करना है, तो जैसे ही यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे ही वहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। देखिए एग्जाम्पल से हम लोग समझेंगे, आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा। देखिए आप लोग मेरी वीडियो देखते होंगे, वीडियो देखते होंगे तो देखिए वीडियो देखते हुए आपको यहाँ पर कुछ ऐसा दिखने को मिलता होगा, Education with gc, इस तरीके से आपको देखने को मिलता होगा ना। तो इसी को क्या बोलते हैं, वाटर मार्क, इसे ही हम बोलते हैं water mark. Education with gc मैंने यहाँ पर लिख रखा है। और देखिए हो, अगर देखिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पर जो भी लिखा हुआ है इसकी जैसे यहाँ पर Education with gc लिखा हुआ है ना, इसकी जगह आप लोग कोई फोटो भी लगा सकते हैं। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वाटर मार्क। तो देखिए यहाँ पर हमारी परिभाषा क्या है, ऐसे ही आप लोग इसको याद करना है कि पेज के बीच में वाटर मार्क लगाने के लिए प्रयोग करते हैं किसका, वाटर मार्क का। या फिर देखिए वहाँ पर से आपको शब्दावली में कुछ घुमा देगा, मतलब पेज के बीचों बीच में जो हम लोग एक तो ऐसे बोल देगा कि कुछ गाढ़े शब्दों से लिखा रहता है, कुछ हल्के शब्दों, या फिर गाढ़े पेन से लिखा रहता है, एक हल्के पेन से लिखा रहता है, जो बीच में हल्के पेन से पेज के बीचों बीच में लिखा रहता है, या फिर जो एक एक प्रतिमा आती है या फिर एक फ़ोटो दिखाई देती है जो कि बहुत ही कम जो हमारी जो इंक रहती है उसमें दिखी रहती है, ऐसे करके वहाँ पर से शब्दों का प्रयोग करेगा तो उसको क्या कहते हैं, वाटर मार्क उसको हम लोग कहते हैं। तो वाटर मार्क यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे। देखिए इस तरीके से आपको वाटर मार्क का पता लगता है किसी भी पेज में। ऐसे आप लोग बहुत सारे आपने पेज देखे होंगे जहाँ पर जो भी लोग अपने नोट्स बनाते हैं तो वो अपना नाम लिख देते हैं। तो वैसे ही देखिए मैं भी अपने जब मैं आपको वीडियो बनाता हूँ आपको दिखता होगा Education with gc यहाँ पर लिखा हुआ दिखता होगा, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वाटर मार्क। चलिए ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं पेज कलर का।
देखिए वर्तमान पेज को किसी रंग में करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं तथा मोर कलर्स में जा कर के और भी कलर चुन सकते हैं। इसके साथ ही फील इफेक्ट में ग्रेडियंट, टेक्सचर, पैटर्न तथा पिक्चर भी लगा सकते हैं। तो अभी हम लोग समझेंगे इसे भी, पहले हम लोग पढ़ लेते हैं। देखिए नोट, नोट क्या करना है, लगाए गए page colour by default print नहीं होती है। देखिए यानी कि चलिए हम लोग समझते हुए चलते हैं। देखिए मान लिया कि यहाँ पर आप कोई पेज देख रहे हैं, देखिए इतना बड़ा आप पेज देख रहे हैं, यहीं पर ये स्क्रीन समझ लीजिए, जो आपकी स्क्रीन है, मान लिया कंप्यूटर स्क्रीन है। अगर आप लोग ये चाहते हैं, जब आप एम एस वर्ड में कोई चीज़ टाइप कर रहे हैं, मान लिया ये कंप्यूटर की आपकी कोई स्क्रीन है, आप लोग ये चाहते हैं कि यहाँ पर आप लोग टाइप कर रहे हैं, इतने हिस्से में जितने में आप टाइप कर रहे हैं, आप वैसे तो नॉर्मली आप लोग देखते होंगे तो उसका जो कलर रहता है वाइट रहता है। आप लोग चाहते हैं कि ये रेड हो जाए, आप लोग चाहते हैं ये ब्लैक हो जाए, ब्राउन हो जाए, किसी भी कलर का हो जाए, तो आपको जो उसका कलर चेंज करना है तो उसका कलर चेंज करने के लिए आपको किस फंक्शन में जाना पड़ेगा, तो पेज कलर वाले फंक्शन में आपको जाना पड़ेगा। लेकिन एक बात ये ध्यान से सुनेंगे, जब आपने यहाँ पर तो आपने कलर चेंज कर दिया, अगर आप इसका प्रिंट निकालते हैं तो अगर आप इसका प्रिंट निकालते हैं तो जो, जो आपने वहाँ पर कलर लगाया है तो वो कलर आपको वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर प्रिंट में तो कलर वाइट ही आता है। हालांकि आजकल तो वैसे भी बहुत सारे आजकल टेक्निक जो तकनीक है, काफ़ी अच्छी अच्छी तकनीक आ गई है, ऐसा भी संभव हो जाता है। उसके लिए मैंने यहाँ पर नोट लिखा हुआ है, देखिए लगाए गए page colour by default print नहीं होती है। यदि आपको प्रिंट करना हो तो वर्ड ऑप्शन में जाकर डिस्प्ले ऑप्शन में जाने के बाद प्रिंटिंग ऑप्शन पर print background colour and image पर चेक लगाना होता है, यानी कि ऐसे टिक लगाना होता है। चेक लगाने के बाद आप उसको सेव कर देना है और जो आपका कलर है वो भी कलर निकल के आ जाता है। उसके लिए क्या होना चाहिए, उसके लिए जो आपका प्रिंटर होना चाहिए वो भी कलर वाला प्रिंटर, इंक वाला। एक तो होता है बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट निकालता है, एक प्रिंटर ऐसा आता है जिसमें कि कलर जो आपका प्रिंट है वो निकलता है। लेकिन जो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली ये होता है कि जो उसका जो कलर है वो चेंज नहीं होता है, उसके लिए हमें एक सेटिंग करनी पड़ती है। तो पेज कलर आपको जो अगर एग्जाम में प्रश्न कैसे बनेगा, एग्जाम में प्रश्न ऐसे बनेगा, देखिए यहाँ पर कलर की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, C O L O U R शायद होती है, मुझे भी ऐसा कोई ध्यान नहीं आ रहा है, इंग्लिश मेरी भी थोड़ी वीक है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए तो पेज कलर किसी भी जब ऐसे प्रश्न ऐसे बनेगा वहाँ पर एम एस वर्ड में कार्य करते समय जो भी आप लिख रहे हैं उसका बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको किस ऑप्शन में जाना पड़ेगा या फिर किस फंक्शन में जाना पड़ेगा पेज लेआउट में, तो आपको जाना पड़ेगा पेज कलर में, ऐसे प्रश्न बनेगा। चलिए ठीक है, ये आपको कहाँ पर से मिलता है, ये फंक्शन आपको मिलता है वाटर मार्क के बगल में आप लोग जाएंगे तो देखिए वहीं पर आपको पेज कलर दिखेगा। वहीं पर देखिए इतने सारे कलर आपको दिख रहे हैं, जिस कलर का आपको प्रयोग करना है आप लोग वहाँ से प्रयोग कर सकते हैं। बाकी देखिए बहुत सारे आपको इफेक्ट मिलते हैं, नो कलर, मोर कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, और भी कलर, फिल इफेक्ट, बहुत सारे इफेक्ट भी आपको यहाँ पर कलर में देखने को मिल जाएंगे। चलिए ठीक है, पेज बॉर्डर, वीडियो भी दोस्तों थोड़ी लंबी हो रही है, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है क्योंकि तैंतालीस मिनट की तो अभी तक हो चुकी है। चलिए इसको जल्दी से हम लोग समाप्त करते हैं। पेज बॉर्डर में क्या होता है, देखिए पेज बॉर्डर की मदद से पेज में बॉर्डर लगाने के लिए प्रयोग करते हैं, जिसके अंदर बॉक्स शैडो तथा थ्री डी का ऑप्शन मिल जाएगा और इसमें आर्ट की मदद से क्लिप आर्ट का भी बॉर्डर लगा सकते हैं, जिसमें ढेर सारी क्लिप आर्ट मिल जाएंगी, जैसे कि फूल, सेब, बंदर आदि सारे शेप्स यहाँ पर मिल जाती है। देखिए आपने देखा होगा, आपने जब भी आपको कोई यहाँ पर से लेटर मिलता होगा, कुछ भी मिलता होगा, तो उसके चारों ओर क्या होता है, एक ऐसे बॉर्डर लगा रहता है। तो उस बॉर्डर को, और बॉर्डर कई तरह के होते हैं, कोई डिज़ाइन वाले होते हैं, कोई सिंपल होते हैं, कोई गाढ़े लाइन में होते हैं, कोई हल्की लाइन में होते हैं, किसी में कुछ डिज़ाइन बना रहता है, कुछ भी होता रहता है। तो ये जो हमको डिज़ाइन मिलता है, ये ऑप्शन ये हमको कहाँ से मिलता है, ये हमको मिलता है पेज बॉर्डर वाले ऑप्शन में। चलिए ठीक है, और देखिए पेज बॉर्डर वाले ऑप्शन में जैसे ही देखिए वाटरमार्क पेज कलर के बगल में ही आता है पेज बॉर्डर। जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करते हैं, देखिए आपके सामने ये फंक्शन देखने को मिलते हैं। देखिए यहाँ पर तरीके देखिए, इस प्रकार का लगाना है, बॉक्स लगाना है, शैडो लगाना है, थ्री डी में लगाना है, तो जैसे भी आपको यहाँ पर से बॉर्डर लगाना हो आप लोग यहाँ पर से उसको चूज़ कर सकते हैं। फिर देखिए अगला आता है इंडेंट। इंडेंट क्या होता है, इसकी मदद से पैराग्राफ को राइट तथा लेफ्ट से इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इसका मतलब होता है किसी पैराग्राफ को कितना राइट में तथा कितना लेफ्ट में रखना है। देखिए यहाँ पर से देखिए, पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए, आपको ऐसे ही इसको याद करना है, याद तो आपको करना ही पड़ेगा ना, लेकिन आप लोग इसको प्रैक्टिकली समझेंगे तो आपको बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इंडेंट में क्या होता है, इंडेंट में इसकी मदद से देखिए मैंने यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि, एक मिनट थोड़ा सेट कर लेते हैं इसे। देखिए मैंने यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इसकी मदद से पैराग्राफ, मान लिया आपको कोई पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ में मान लिया आपको ये पैराग्राफ यहाँ पर से लिखा हुआ चाहिए, यहाँ पर से लिखा हुआ चाहिए या यहाँ पर से लिखा हुआ चाहिए। हालांकि यहाँ पर से तो कोई लिखेगा नहीं, यहाँ पर से, यहाँ पर से, कहाँ पर से आपको लिखा हुआ चाहिए, मतलब किस जगह से आप इसको लिखना चाहते हैं, यानी कि लेफ्ट राइट और लेफ्ट। लेफ्ट में आप लोग कहाँ तक इस, राइट में आप लोग इसे कहाँ तक पहुँचाना चाह रहे हैं, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक। और लेफ्ट में यानी कि आप कहाँ से इसको कहाँ कहाँ तक पहुँचाना चाह रहे हैं, यहाँ से लिखना चाहते हैं, यहाँ से लिखना चाहते हैं, यहाँ से लिखना, लिखना चाहते हैं। तो ऐसे फंक्शन आपको कहाँ से मिलते हैं, इंडेंट से। ऐसे फंक्शन आपको कहाँ से मिलेंगे, इंडेंट से। तो प्रश्न क्या बनेगा, किसी भी पैराग्राफ को एम एस वर्ड में टाइप करते समय किसी पैराग्राफ को राइट तथा लेफ्ट से इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो हम करते हैं इंडेंट का प्रयोग हम लोग यहाँ पर करते हैं। अभी आपको और अच्छे से समझाऊंगा, आप देखिए अच्छे से समझेंगे इसको। इंडेंट, देखिए इंडेंट में जैसे ही आप लोग जाते हैं पेज बॉर्डर के बगल में आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे ही देखिए आप लोग क्या करना है, यहाँ पर लेफ्ट में जाएंगे, राइट में जाएंगे। देखिए यहाँ पर लेफ्ट में राइट में मतलब कितना आपको चाहिए, मतलब ये मैंने आपको बताया ना, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ आता है, जैसे कि आप लोग इस लेफ्ट में जैसे यहाँ यहाँ पर देखिए क्लिक करेंगे, यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे अपने आप जो आपका पैरा है ना, अपने आप पैरा आपका यहाँ पर खिसकेगा, यहाँ पर खिसकेगा, यहाँ पर खिसकेगा। फिर राइट में आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर को, यहाँ पर को, यहाँ पर खिसकता हो जाएगा अपने आप। जैसा आपको जिस साइज में आपको वो चाहिए होगा इंडेंट, मतलब जो आपको पैरा है वो जो भी आपको सेट करना रहेगा वो आपको इंडेंट में मिल जाएगा, यानी कि लेफ्ट और राइट से। चलिए ठीक है, उसके बाद देखिए एक चीज़ और, जो इंडेंट का एक फंक्शन यहाँ पर से आपको और समझना है। देखिए थोड़ा इसको बड़ा करते हैं तब आपको समझ में आएगा। देखिए इंडेंट में जैसे ही आपको क्या करना है, जैसे ही आप लोग इंडेंट में जाते हैं, यहाँ पर लेफ्ट में आप लोग क्लिक करते हैं और एक आपको राइट का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। देखिए अगर आपने अपने कंप्यूटर, आपने आप, आपका, अगर आपने आपका कंप्यूटर ऑन कर रखा है, जैसे ही आप लोग लेफ्ट में क्लिक करेंगे तो लेफ्ट हमारा कौन सा, ये हमारा लेफ्ट है। तो यहाँ पर आपको एक फंक्शन देखने को मिलेगा। देखिए एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, तो बॉक्स जैसे आपको देखने को मिलेंगे। तो जैसे ही आप लोग लेफ्ट या राइट में क्लिक करते हैं, जो आपको ये बॉक्स है ना, यहाँ पर आ जाएगा, ये यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। राइट में क्लिक करते हैं तो जो ये वाला बॉक्स है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे करके आ जाता है। तो मतलब लेफ्ट या राइट से जो भी हम लोग जो लिख रखा है उसको हमें सेट करना हो तो इंडेंट में जाके हम लोग उसको सेट कर सकते हैं। चलिए ठीक है, फिर देखिए अगला आता है हमारे पास, थोड़ा छोटा करते हैं इसे। चलिए ठीक है, अगला हमारे पास क्या आता है, अगला हमारे पास आ जाता है स्पेसिंग। स्पेसिंग क्या है, देखिए जितने भी हमारे पास वर्ड है ना, ये, ये हमारे लेआउट के, पेज लेआउट के फंक्शन है। ऐसे ही आपसे एग्जाम में प्रश्न बनेगा। स्पेसिंग क्या है, पैराग्राफ की स्पेसिंग को घटाने तथा बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। देखिए कैसे हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। देखिए मान लीजिए कि हमारे पास ये आपकी स्क्रीन पर देखिए कोई पैराग्राफ है। मान लिया आप पैराग्राफ देखिए, कोई मैं आपके सामने पैराग्राफ ढूंढता हूँ जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, उसके बाद ही हम लोग इसको समझते हैं। देखिए मान लीजिए कि आपकी स्क्रीन पर ये पैराग्राफ लिखा हुआ है, ये आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन है और ये जो मैटर है आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है। तो मैंने ये कहा, क्या कहा था यहाँ पर, देखिए पहले इसको पढ़ते हैं उसके बाद इसको हम लोग समझते हैं। देखिए पैराग्राफ की स्पेसिंग को घटाने तथा बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। चलिए इसकी, इसको ही हम लोग एक स्क्रीन मान लेते हैं, ये हमारी कंप्यूटर की स्क्रीन है। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं जो आप लोग इसकी, आपको अपनी पूरी स्क्रीन समझनी है। जो मेरी, जो आप लोग वीडियो देख रहे हैं, आपको ये समझ लेना है कि ये पूरी की पूरी क्या है, एक कंप्यूटर स्क्रीन है। अब देखिए यहाँ पर से तो मैं जैसे इसको जूम करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पर देखिए इसको जूम कर रहा हूँ, देखिए ये देखिए जूम कर रहा हूँ, क्या हो रहा है, जगह ये क्या हो रही है, ये यहाँ पर जगह ज़्यादा घेर ले रहा है ना, स्पेसिंग जो स्पेस ज़्यादा घेरता है। देखिए और बड़ा करता हूँ, देखिए और इसने जगह यहाँ पर घेर ली है। लेकिन देखिए इसको मैं जैसे ही जूम आउट करता हूँ, देखिए जगह अपने आप जो है अपनी जगह आ गई है। तो अगर मैं यहाँ पर देखिए पैराग्राफ की स्पेसिंग को घटाने और बढ़ाने के लिए हम इस फंक्शन का प्रयोग करते हैं। लेकिन जैसे देखिए यहाँ पर मैंने इसको आपको ऐसे समझेंगे, स्पेसिंग बिफोर और आफ्टर, बिफोर और आफ्टर, यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं बिफोर और आफ्टर के। तो पैराग्राफ की स्पेसिंग को घटाने के लिए बिफोर का मतलब क्या होता है, पहले। देखिए मान लीजिए कि आपने यहाँ पर कोई पैराग्राफ लिखा हुआ है, ये देखिए ऐसे कोई पैराग्राफ आपने लिखा हुआ है, ये देखिए ऐसा पैराग्राफ आपने लिखा हुआ है। अगर आप ये चाहते हैं कि यहाँ पर से, यहाँ पर से जो चीज़ें यहाँ पर को लिखी हुई हैं इनका जो आकार है वो घट जाए या बढ़ जाए तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपको बिफोर में क्लिक करते हैं, ऊपर वाले फंक्शन में क्लिक करते हैं तो घटेगा, नीचे वाले में करते हैं तो बढ़ेगा। और ऐसे ही अगर यहाँ पर क्लिक करते हैं और देखिए इसको आपको मैंने सेलेक्ट करना पड़ेगा, सारा का सारा आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, अगर आप लोग ये चाहते हैं यहाँ पर से लिखा हुआ जो भी यहाँ पर को लिख रखा है वो क्या हो जाए, उसका आकार बढ़े या घटे, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। और जो आप लोग इस फंक्शन में जाएंगे स्पेसिंग वाले में, आफ्टर वाले क्लिक, आफ्टर वाले ऑप्शन में जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे तो इसका आकार घटता और बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो प्रश्न कैसे बनेगा? प्रश्न ये बनेगा किसी भी पैराग्राफ की स्पेलिंग को घटाने और बढ़ाने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, स्पेसिंग का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। चलिए ठीक है, देख लेते हैं अगला। फिर देखिए अगला आता है अरेंज का ऑप्शन। अरेंज में क्या होता है, अरेंज ऑप्शन के अंतर्गत किसी भी शेप तथा पिक्चर को पोजीशन सेट करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। देखिए अरेंज में क्या होगा, अरेंज में हम किसी भी टेक्सेस को यहाँ पर इसका हम लोग इसमें किसी जो टेक्सेस हमारे होते हैं यानी कि जो वर्ड हमारे होते हैं यहाँ पर उसका कोई काम नहीं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो शेप है, शेप कैसी होती है, आप जब कंप्यूटर अपना ऑन करेंगे तो आप लोग होम जो इंसर्ट वाला ऑप्शन होगा उसमें जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक शेप वाला ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको त्रिभुज का या गोला या फिर ऐसे करके आयत या फिर आपको या ऐसे कुछ भी आपको वहाँ पर शेप देखने को मिलेगी, या फिर आप कोई भी अपने जो कंप्यूटर की पिक्चर है उसको यहाँ पर ला सकते हैं। तो अरेंज का जो प्रयोग है वो इसी में किया जाएगा। तो उनकी पोजीशन है, उनकी पोजीशन को सेट करने के लिए अरेंज का प्रयोग हम लोग करते हैं। यानी कि पोजीशन मान लिया ये आपकी स्क्रीन है, इसमें आपने या मान लिया कोई आयत का चित्र बनाते हैं, आप लोग ये चाहते हैं जो आयत बना हुआ ये नीचे बने, या आप लोग चाहते हैं यहाँ पर बने, या आप लोग चाहते हैं बीच में बने, तो उसकी उसका जो साइज है यानी कि उसका जो शेप है वो कहाँ पर आपको सेट करना है, उन सब का प्रयोग यहाँ पर करते हैं। तो देखिए इसको हम लोग समझते हैं। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है अरेंज का प्रयोग। प्रश्न बनेगा वर्ड में कार्य करते समय किसी भी शेप को या फिर किसी भी पिक्चर्स को उसमें मतलब हमको अरेंज करने के लिए, उसको सेट करने के लिए हम किस फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो अरेंज फंक्शन का हम लोग यहाँ पर प्रयोग करते हैं। तो position, bring to front, send to back और टेक्स्ट रैपिंग, इन सब का प्रयोग हम लोग किस में करते हैं, शेप और पिक्चर में लिख लेंगे। शेप और पिक्चर, शेप और पिक्चर में इनका प्रयोग होगा। इनका प्रयोग हम लोग वर्ड में नहीं कर सकते, यानी कोई वर्ड अगर हम लोग लिख रहे हैं तो इनका प्रयोग हम लोग वर्ड में नहीं कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ शेप यानी कि त्रिभुज हो, आयत हो, शंकु हो, कुछ भी हो, इनमें इनका प्रयोग हम लोग यहाँ पर इनको करते हैं। चलिए ठीक है। फिर देखिए पोजीशन हमारे पास एक वर्ड आता है, अरेंज का तो हमने पढ़ लिया, अरेंज में क्या क्या चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। अब अरेंज के अंतर्गत ये फंक्शन आते हैं कौन कौन से, position, bring to front, send to back और टेक्स्ट रैपिंग। देखिए देखिए पोजीशन, इसका प्रयोग किसी शेप को उसकी पोजीशन देने के लिए किया जाता है। देखिए मान लिया ये आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन है, इस कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपने एक जो आप इंसर्ट में गए, इंसर्ट में जाने के बाद होम, जो होम लिखा होगा, जैसे कि पेज लेआउट होगा, पेज लेआउट के बगल में रेफरेंस होगा, मेल्स होगा, उसके बगल में एक इंसर्ट का ऑप्शन होगा, उसमें आप लोग जाएंगे तो आपको वहाँ से कई सारी शेप वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आपको कई सारी वहाँ पर आकृति देखने को मिलेंगी। आपने एक त्रिभुज सेलेक्ट कर ली, आप लोग ये चाहते हैं जो आपने त्रिभुज बनाया हुआ है वो एकदम मिडिल में आए, मिडिल में आए। देखिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर सब कुछ है। यहाँ पर देखिए आप लोग ये चाहते हैं कि आपका जो त्रिभुज आपने बनाया हुआ है मिडिल में आए, यहाँ पर आए, यहाँ पर आए, वहाँ पर आए, यहाँ पर आए, तो इन्हीं सब की सेटिंग करने के लिए हमको कौन सा फंक्शन मिलता है, वो मिलता है पोजीशन का। तो ये आपको पोजीशन का क्या वर्क रहेगा, जो भी आपकी शेप है उसकी पोजीशन देने के लिए नोट कर लेंगे कि वर्ड में कार्य करते समय किसी भी की भी किसी भी शेप को उसकी पोजीशन देने के लिए किस फंक्शन का हम लोग प्रयोग करते हैं या उसको आकार देने के लिए। ऐसा वहाँ पर पोजीशन नहीं आएगा, वहाँ पर आकार देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, पोजीशन का। या फिर वहाँ पर कौन सा वर्ड आ सकता है, या फिर वहाँ पर देखिए ये भी आपसे अरेंज भी वहाँ पर ऑप्शन आपको मिल सकता है, अरेंज अरेंज भी मिल सकता है आपको, ये भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए ठीक है, फिर देखिए अगला हमारे पास कौन सा आएगा, अगला हमारे पास आता है टेक्स्ट रैपिंग का। टेक्स्ट रैपिंग, टेक्स्ट रैपिंग की मदद से पिक्चर को square, tight, behind text, in front of text, top and bottom आदि सेट करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो जैसे ही आप लोग क्या करेंगे टेक्स्ट रैपिंग, देखिए जैसे ही हम लोग क्या करते हैं टेक्स्ट रैपिंग में क्लिक करते हैं, इतने सारे हमको यहाँ पर फंक्शन देखने को मिलते हैं। तो इतने सारे फंक्शन जो भी आपने वहाँ पर कोई शेप है, पिक्चर्स है, उसको उसको कुछ भी सेट करना है तो यहाँ पर से उन फंक्शन का आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। ये भी किसके अंतर्गत आ रहे हैं, अरेंज, अलाइन, अरेंज के ही अंतर्गत ये सब आ रहा है। चलिए ठीक है, अगला आता है bring to front send to back. इसका क्या प्रयोग है, किसी भी शेप को या फोटो को ऊपर या नीचे करने के लिए ब्रिंग टू फ्रंट और सेंड टू बैक का प्रयोग करते हैं। ऊपर या नीचे करने के लिए किसी भी शेप को या फोटो को, देखिए प्रश्न ऐसे बनेगा कि मैं एम एस वर्ड में कार्य करते समय किसी भी शेप या फोटो को ऊपर या नीचे करने के लिए किस फंक्शन का हम लोग प्रयोग करते हैं, तो ब्रिंग टू फ्रंट यानी कि ऊपर, सेंड टू बैक यानी कि नीचे, इन हम लोग ऑप्शन का प्रयोग करते हैं। ऐसे ही एग्जाम में प्रश्न बनता है। या ब्रिंग टू फ्रंट या सेंड टू बैक का प्रयोग हम लोग किस लिए करते हैं, शेप या फोटो को ऊपर या नीचे करने के लिए इसका प्रयोग हम लोग करते हैं। ये भी आपको कहाँ पर मिलेगा, देखिए यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग है। और देखिए ये आपको मैंने आपको बताया ना अरेंज, अरेंज के अंदर क्या, के अंतर्गत क्या क्या आ रहा है, पोजिशन हो, bring to bring to front हो, सेंड टू बैक हो, टेक्स्ट रैपिंग हो, ये सारे के सारे किसके अंतर्गत आ रहे हैं, अरेंज के अंतर्गत आ रहे हैं। ये आपको नोट करते हुए चलना है। चलिए ठीक है, फिर आता है एलाइन। एलाइन क्या है, एलाइन की मदद से किसी शेप को या फोटो को लेफ्ट, राइट, सेंटर तथा टॉप, मिडिल एवं बॉटम करने का प्रयोग, मतलब बॉटम हो वहां पर हम लोग इसको लाने के लिए प्रयोग करते हैं एलाइन के द्वारा। देखिए एलाइन का प्रयोग देखिए किस में हो रहा है, मान लिया कोई भी आपकी टैग, कोई भी आपको शेप की हो, कोई शेप हो, शेप यानी कि क्या है, त्रिभुज हो, गोला हो, शंकु हो, आयत हो, कुछ भी हो, तो उसको left, right, centre, top, middle, centre ये हो गया आपका, लेफ्ट ये हो गया, राइट ये हो गया, लेफ्ट ये हो गया, मिडिल ये हो गया, बॉटम ये हो गया। तो इन फंक्शन का प्रयोग हमको, हम इसमें क्या होगा, आप जो आपका जो शेप है, फोटो है, उसको आप लोग कहीं पर भी सेट कर सकते हैं एलाइन में। लेकिन देखिए ऊपर में देखिए यहाँ पर जो ब्रिंग टू फ्रंट और सेंड टू बैक था, इसमें हमको सिर्फ उसको ऊपर और नीचे कर सकते थे, लेकिन एलाइन में हम लोग देखते हैं, एलाइन में हम लोग इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर एलाइन में जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं, align left, centre, right, top, middle, bottom, ऐसे करके आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। चलिए ठीक है, अगला देखिए, अगला आता है ग्रुप रोटेट का। ग्रुप का, ग्रुप में क्या है, ग्रुप में क्या होता है, किसी दो शेप को ग्रुप में करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। जब दो शेप सेलेक्ट हो तो ही ग्रुप कर सकते हैं, किसी एक शेप सिलेक्शन पर ग्रुप, ग्रुप ऑप्शन शो नहीं करता है। देखिए मान लीजिए कि ये एक कंप्यूटर की स्क्रीन है, इस कंप्यूटर की स्क्रीन पर मान लिया कि दो यहाँ पर शेप आपको देखने को मिलती हैं, दो शेप आपको एक देखने को मिलती हैं, आप इनको एक ग्रुप में लाना चाहते हैं, ऐसे करके ग्रुप में लाना चाहते हैं। अगर किसी भी शेप को अगर आप ग्रुप में लाना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपको वहाँ पर दो आकृतियाँ यहाँ पर होनी चाहिए, दो शेप यानी कि दो आकृतियाँ या दो इमेज होनी चाहिए, तभी आप ग्रुप वाले फंक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, किसी भी शेप को ग्रुप में करने के लिए या किसी भी शेप को मिलाने के लिए हम किस फंक्शन का प्रयोग कर रहे हैं, ग्रुप का प्रयोग करते हैं, ग्रुप वाले फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तभी हम लोग जब दो शेप सेलेक्ट हो तो ही ग्रुप का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ पर देखिए जो आपका ग्रुप हो ये आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा, ग्रुप हो रोटेट हो, ये फंक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। फिर देखिए अगला आता है रोटेट का। रोटेट क्या होता है, रोटेट की मदद से अपने पिक्चर को 90 degree left, 90 degree right, flip vertical, flip horizontal तथा मोर ऑप्शन में जाकर खुद से कस्टमाइज कर सकते हैं। कोई भी आपकी पिक्चर हो, कोई शेप हो, मान लिया ये त्रिभुज है, आप लोग इसको इधर को मोड़ना है, इधर को, इधर को, इधर को, इधर को, इधर को, किसी भी दिशा में इसको आपको मोड़ना है तो आपको रोटेट में जाना पड़ेगा। रोटेट में जाके ही आपको ये आप ये कार्य कर सकते हैं। तो रोटेट में आपको यही जो प्रश्न बनेगा कि एम एस वर्ड में कार्य करते समय किसी भी शेप या किसी पिक्चर को 90 डिग्री, 90 डिग्री राइट में या किसी भी दिशा में उसको बदलने के लिए किस फंक्शन का हम लोग प्रयोग करते हैं, रोटेट का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों रोटेट का प्रयोग हम लोग कहाँ पर कर रहे हैं, जो भी हमारे जो फंक्शन है उनमें जो उनको घुमाने के लिए, शेप को घुमाने के लिए उसका उसमें हम लोग रोटेट का प्रयोग कर रहे हैं। तो देखिए रोटेट में जो एक, एक बात और यहाँ से आपको ध्यान रखनी है दोस्त, देखिए जो ग्रुप और रोटेट, ग्रुप हो, रोटेट हो, एलाइन हो, ये हमें किस फंक्शन में देखने को मिलता है, अरेंज वाले फंक्शन में हमको देखने को मिलते हैं। ये आप वहाँ पर से ऐड कर लेंगे। ऊपर जब मैंने आपको स्क्रीन में बताया था तो वहाँ पर से क्या हो रहा था, थोड़ा सा क्रॉप करना पड़ा था जो आपको नहीं दिखेगा। तो ग्रुप और रोटेट क्या होगा, ये भी किस में आएंगे, अरेंज वाले फंक्शन में ही आ जाएंगे। चलिए एक बार मैं आपको ऊपर लिए चलता हूँ। तो देखिए हम लोग यहाँ पर आ गए हैं, इसी की मैं आपसे बात कर रहा था। जो अरेंज आएगा ना, अरेंज में यहाँ पर देखिए, अरेंज में यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर से आपको एलाइन वाला, ग्रुप वाला, तीन कौन सा एलाइन, एलाइन वाला और एक ग्रुप वाला, ग्रुप जी आर ओ यू पी और रोटेट का। यहाँ पर से आपको तीन फंक्शन यहाँ से आपको जोड़ लेने हैं। ये किसमें आएंगे, ये आएंगे अरेंज में। दोस्तों ये प्रश्न बनने की काफ़ी संभावना है, ये, ये वाले प्रश्न बनने की काफ़ी संभावना है कि साइज हो, मार्जिन हो, ओरिएंटेशन हो, ये किस में आएंगे, पेज सेटअप में आएंगे। वाटर मार्क कहाँ पर हमको मिलता है, पेज बैकग्राउंड में मिलता है। और पैराग्राफ में हमको क्या क्या मिलेगा, इंडेंट और स्पेसिंग के हमको वर्ड मिलते हैं या फंक्शन मिलते हैं। ऐसे प्रश्न बनने की यहाँ पर ज़्यादा संभावना है। बाकी इनके बारे में जो जो आपको, जो जो मुझे जानकारी आपको देनी थी बहुत ही अच्छे से मैंने आपको ये समझाया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। तभी तो मैं सोचूंगा कि आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, तभी मैं इसकी आगे की वीडियो लेके आऊँगा। तो जितना भी आपका जो पेज लेआउट का जो आपका फंक्शन था वो सब कुछ मैं आपको समझा चुका हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।